नानक आया, नानक आया, नानक आया कढ़तारन गुर्व नानक आया, नानक आया वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फत् temps मानस जनम दुलम गुर्मुख पाय मान तन होए चुलाम भुजे सत्व गुर्पाया। एस आठी बहुत बड़ी किस्मत है कि सानु ए मनुख्खा जीवन मिलिया। क्योंकि इस हुमन लाइफ दे विच रहके ही गुरु साइब दस्य होई सिधानता ते चलके उना दी सुनके उना दी समझ के उना दी मन के उसनु अपने जीवन दे विच टालके सानु अपनी जिंदगीनु सफला करंड़ा एक सुनहरा मौका मिलिया। इस दुनिया दे विच आणके गुरु पार्शा जी ने सानु सचे मारक दे नालते जोड़या ही ते नाली सानु हनेर्यां चों कड़ के प्रकाश वाल लेके गए। तान्तन शिरीगुरु नानक दे माराच जी दा सड्डे 500 साला प्रकाश पूरब आज सारे ही संसार दे विच बड़े ही तूमताम नल मनाया जा रहे। आओ असीनी सारे मिलके गुरु नानक दे पार्शा जी दे जीवन ते चात मारी है। तान्तन शिरीगुरु नानक दे माराच जी दा जनम 15 अप्रेल 1479 नू रायपोहेदी तलवंडी विखे माता त्रिप्ता जी दी कुखों होया। जद्गुरु नानक दे जी दा जनम होया ता दाई दौलतां पाजदी हुई सबनू दसंडी आई। उस दे चहरे ते इक अलाग ही हरानी जही सी। मैता कालु जी ने उसनों कुखचिया की गलतों इने हरान क्यों है। ता उसने दस्या कि अक्सर जद बच्चे पैदा हुन दे हन ता ओ रोन दे हन पर ए बालक इनाता रोया पलकी उस दे चेहरे ते एक अलोकिक जया नूर सी ए सब सुनके गुर्णानक दे पाश्चा जी दे पिता बहुत हैरान होई ते उससे वेले ओ पंडित हर द्याल को चले गए जद पंडित हर द्याल ने आणके देख्या ता उसने उससे वेले ही कह दिता कि तुसी बहुत ही पागावाले हो जो तानू परमात्मा ने ऐसी दात द वड़े होके तवड़ा एह पुत महापुर्श वज्यों जाने आजाए। जदो गुर्णानग डेव जी थोड़े वड़े हुए, ता महता कालुजी में होनानू पंडित Gophण दासजी को पड़नली पाधता। जद पंडित कुपालदास जी उनानों कुछ भी पढ़ान दे, ता गुर्णानक दे पाशाजी चाट सब को समझ लेंदे सी. ता ए सब चीजां देखके पंडित कुपालदास खुश भी सी, ते हैरान भी बहुत हुए, कि बालक गुर्णानक दी मत बहुत उच्छी है. एक दिन जद पांदे ने पट्टी ते उड़ा एड़ा लिख्यूस दा अर्थ समझाया, था गुर्णानक दे पाशाजी ने उना अर्था नुवी वक्रा ही रांग दे देता. गुर्णानक दे पाशाजी ते दस्से हुए, उना अर्था दी बाणी, तान तान शिरी गुरु से महराजी दे चारसो तेती आंगते पट्टी लिखी दे वेचे दर्ज है. गुर्णानक दे पाशाजी दा सबाब बच्पन तो ही सब्दी मदद करन वाला सी. अक्सर गुरु से अब अपड़ी कर दियां चीजानू लोड़ वंदां दे वेचे वंड़ द्या कर दे सी. जद गुर्णानक दे पाशाजी जोबंदे विच आए. ता ओना दे पिताजी ने उन्नानू वीर पे देके ता केहा कि शहर जाके वेपार करके सच्चा सौधा कमा किया. ऐ सुनके गुर्णानक दे पाशाजी ने मी उस वेले मन लिया. ते ओ अपने यात्रा ते पाई मर्द जद गुर्णानक दे पाशाजी जारे सन उस रहा ते गुरु सहेब ने सब नू नेकी इमानदारी ते सचाई दा मारग सिखाया. ग्रहस्त जीवन दे विच रहके अपनी नेकी ते इमानदारी नोसी नहीं पुलना. फिर जद गुरु पाशाजी इस तो अग्गे गये, थो दोनानू क्या क्यों काफी दिना तो पुखे ते प्यासे हन। गुरु सहेब ने उस वेले सोचया कि पिता जी ने सच्चा सोदा करनू क्या सी। ता इस तो वद के इस वीर पे दा सच्चा सोदा होर की होएगा। गुरु सहेब ने उस वीर पे दा लंगर त्यार करवाया। ते एना पुखे साधुआनू लंगर्शका के एह प्रथा जलाई। गुरु साहिब दी उस समेधी वी रुपे दी चलाई होई प्रथानू असी आज वी पूरे संसार दे विच जात पात दे पेद पाफ तों हाटके एक जुट को के बड़े ही प्यार दे नाड इस लंगर्शका दी प्रथानू मालाई। ता फिर इस दे बाद गुर्णानक दे पाश्चा जी अपनी प्यारी पैन बिब्बे नान कीजी कोई। सुल्तान पूर लोधी भी गय। ओथे जाके गुर्णानक दे पाश्चा जी ने मोधी खाने दे विच नौकरी कीती। ओथे गुरु साहिब जी ने नौकरी दे दोरान जाद कोई सोदा लेंडी आन्दा ता गुरु पाश्चा जी हार एक नू तेरा तेरा करके तोल तो वद होर सोदा दे देुँँँँँँ गुरु नानक दे पाश्चा जी ने लोकाई नू तारणली चार उदासियां उत्तर दक्षिन पूरा पश्चिन ची कीती हां। गुरु साहिब ने हार तरम दे लोकाई नू उस एक पर मातमा दे नाल जोडे हैं। ग्रहस्त जीवन दे विच रह के वी सच्ची या ते सुच्ची इमानदारी वाड़ी जिंदगी अपनी वतीत करो। इस दे नाल नाल गुरु पाश्चा जी ने फिर नाम जपनवाल परे रिया। ते सानू समझाया कि अठे पैर उस एक पर मातमा दा नाम कदे ना विसरो। क्योंकि उस नाम दी बदौलत ही सड़ा पार उतारा होना है। ते फिर इस तो बाद गुरु सहीब ने सानू वंड शकन वाल परे रिया। ते उननाने समझाया कि असली वंड शकन दा अर्थ की है। उस वंड शकन दे अर्थ विच सिरफ पैसा जा लंगर नहीं आन दा बलक नौलेज, पॉजिटिविटी ते गुणवी ओंदे हन। शिरी गुरु नानक देव जी जाद सुल्तान पुर लोधी विखे वे नदी विच अलोप हुए। ता परतन तो बाद गुरु नानक दे पाच्छा जी ने मानव तानू उस एक परमात्मा दे नाल जोडेया। ते जानी कि सारी स्रिष्टीवदा करण हार एक परमात्मा कल्ला ही है। सब कुछ आप ही ओ कर रहे। निर्पव उसनों किसे दा डर नहीं। निर्वैर को किसे दा वैरी नहीं। अकाल मुरत उस परमात्मा दी कोई मुरत नहीं। अजुनी सयभंग। उन नाते जुन ना शाद रूपियों पर मातमा निल्दा जदो समाज औरत ते मर्दे वेचे पेदपाव करदा सी ता गुर्णानक दे पाशा जी ने सांजी वालता दा उपदेश ते के औरत ते मर्दे पेदपाव नूँ खतम कीता ते उना ने गुर्बाणी रही वी इस पंक्ती नूँ उचार सो क्यों मंदाय आखी है जित जम्मै राजान गुरू साइब जी उस वेले समाज उच फैले होए करम कांड अते वेहम परम नूँ दूर करण वास्ते हर द्वार विखे पंडतानू से दिर्थी ते किते सजण ठाग वरग्यानू उस्षद्धे रहते पाया किते कॉड़े र वरग्यान दावी अंकार तोड़या अते मलिक पागो वरग्यानू सही अते इमांदर कमाई करन नूँ परे रिया गुरू जी ने लुकाई नू ए संदेशित्ता कि परमात्मा हर था आते हैं जदो गुरू नानक देव जी मक्का मदीना विखे पहुंचे ता एक फकीर ने ओना नू क्या कि तो अड़े पैर ता खुदा दे करवल हन ता गुरू जी ने उसनू किहा कि जिस पास से रबदा क पर नहीं है उसवल मेरे पैर करदो जी जदो उस फकीर ने गुरू जी दे पैर काबे दे विपरीद दिशा विच कीते ता उस था ते वी काबा ही दिखन लग पया इस कौतक तो ओ फकीर बहुत ही हैरान होया अते उसने गुरू जी तो फिर माफी मंगी ऐस तो गुरू जी उसने ए उपदेश रित्ता कि रब इस कायनात विच हर था ते मौजूर है गुरू सहीब में सारी मानवतानू कुद्रत नाल प्यार करन ते कुद्रत नू सवारन दा उपदेश रित्ता अते होना ने क्या पवन गुरू पाणी पिता माता तर्त महात दिव सिरात दोए खेले सगल जगत चंगियाईयां बुर्याईयां वाचे तर्म हदूर कर्मी आपोय आपणी के नेडए के दूर जिन्नी नाम ते आया गए मसकत काल नानक ते मुख युजले के ती शुटी नाल गुर्णानक दे पाश्याजी ने हर था ते चानना कीता अते सानूह नेरिया चो कड़्या ते नाल ही सानू समझाया कि किमे ग्रहस्त जीवन दे विच रहके साच्च दी कमाई करनी है, सचे मारग दे तुर्णा यहे ऐसी गुर्णान दे पाशाजी दे जीवन दे विचो एक छोटी जही चात जिते सारा संसाराज गुर्णान दे पाशाजी दे सड़े 500 मां प्रकाश पूरब मना रहा है आओ असी सारे मिलके वी गुर्णान दे पाशा जी दे दसे होई सिधानता नू अपनी जिंदगी दे विच लेके आईए ताकी साधा ओना वी सफला हो जावे समू MH1 परिवार वलों आप सारे आनू गुर्णान दे पाशा जी दे पांसु पंजामे प्रकाश पुरव्णियां लख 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 वदाईयां हों वंजी वाहिगुर्जी का खाल साव वाहिगुर्जी की फते